कुंज बिहारी श्री हरिदास। आज की वीडियो उन लोगों के लिए विशेष है जिन पति पत्नी के बीच में बहुत अधिक लड़ाइयाँ होती हैं, बहुत अधिक झगड़े होते हैं, किसी न किसी बात को लेकर के मनमुटाव बना ही रहता है। दाम्पत्य जीवन में ऐसी अशांति आ जाती है कि स्थिति तलाक की बन जाती है। तो उन पति पत्नियों के बीच में जो तलाक की स्थिति बन जाती है तो तलाक ना हो और ये जो अशांति है, अशांति दूर हो जाए और उनके जीवन में शांति आ जाए, दाम्पत्य जीवन में प्रेम बढ़ने लगे, इसके लिए आज एक मैं बहुत ही सुंदर आपको अनुष्ठान बताने जा रहा हूँ। हमारे शास्त्र में एक अनुष्ठान बताया गया है, शनि और मंगल के कुप्रभाव से बचने का बहुत ही सुंदर अनुष्ठान है ये, जिसका नाम है विचित्र वीर हनुमान माला मंत्र। यदि विचित्र वीर हनुमान माला मंत्र का 1100 पाठ कर लिया जाए तो ये जो शनि और मंगल का कुप्रभाव है, जिस कारण से तलाक की स्थिति बन जाती है, वो स्थिति दूर हो जाएगी और तलाक नहीं होगा। पति पत्नी के बीच में प्रेम बढ़ने लगेगा, वो आपस में एक दूसरे को समझने लगेंगे। तो इसके लिए आप विचित्र वीर हनुमान माला मंत्र का अनुष्ठान करें। अनुष्ठान की विधि क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। किसी भी दक्षिणमुखी हनुमान मंदिर में जाकर के, यदि दक्षिणमुखी हनुमान मंदिर मिल जाए तो बहुत ही अच्छा है, नहीं तो किसी भी हनुमान जी के मंदिर में जाकर के हनुमान जी की विधिवत पूजा करें। तिल्ली के तेल का दीपक आप जलाएं और पीपल के पत्ते का माला पहना करके हनुमान जी को भोग लगा करके और हनुमान जी के समक्ष ही सामने ही लाल रंग के आसन को बिछा करके बैठ जाएं और इस विचित्र वीर हनुमान माला मंत्र के पहले संकल्प करना होगा और संकल्प के बाद आपको विनियोग करना होगा। विनियोग के बाद करन्यास और फिर अंगन्यास करने के बाद हनुमान जी का मंत्रों के द्वारा ध्यान करना है और ध्यान करने के बाद रुद्राक्ष के माला के द्वारा आपको हनुमान माला मंत्र का जप करना है। और ये जो जप है, ये जो पाठ है, टोटल आपको 1100 पाठ करने हैं। तो इस प्रकार से यदि आप इस अनुष्ठान को कर लेते हैं तो जो पहले मैंने आपको फल बताया है उस फल से आप लाभान्वित निश्चित ही होंगे। एक मेरी सलाह ये है कि ये जो क्रिया है, ये जो प्रक्रिया है, वो तंत्रोक्त है, तो इसीलिए इस अनुष्ठान को आप किसी विद्वान आचार्य ब्राह्मण से ही करवाएं ताकि आपको पूर्ण फल की प्राप्ति हो।